अगर आपकी औरत गैर मर्द से ठुकवाती है तो आप महुआ के बीज की दवा बना कर खालो आपकी औरत गैर मर्द से ठुकवाना छोड़ो गैर मर्द को नजर उठा कर भी नहीं देखेगी किसी भी औरत को किसी भी लड़की को बिस्तर में पूरी तरीके से संतुष्ट करना है तो आप इस महुआ के बीज की दवा बनाईए और किसी भी औरत के गुफा का पूरा पानी निकाल कर उसकी गुफा फुला दीजिए अगर आपके अंदर थोड़ा सा भी मर्दाना ताकत की कनी है तो आप इस महुआ के बीज को खाईए आपके अंदर गोड़े जैसी मर्दाना ताकत आ जाएगी आप किसी भी औरत को किसी भी लड़की को पूरी तरीके से खुस करने में सक्छम हो जाएंगे तो चलिए जाने इस से पहले चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें पेज को फॉलो कर लें आज कल की औरतें और लड़कीयां बहुत ही जादा जो सीली हो गई हैं और मर्द हिला हिला कर अपने जवानी का पूरा पानी ही जाड़ चुके हैं अगर आपने अभी हिला हिला कर अपने अंदर ना मर्दी और नपून सकता लादी हैं तो आप इस महुआ के बीज का इस्तमाल करिए आपकी बीवी पूरी तरीके से संतोष्ट होगी और कभी किसी गैर मर्द के पास ठुकवाने के लिए जाएगी नहीं तो आपको सबसे पहले महुआ के बीज को लेना है और इसे सुखा कर पीस कर इसका पचीस ग्राम की मातरा में पाउडर तयार कर लेना है और आपको लेना है पचीस ग्राम की मातरा में सफेद मुसली और पचीस ग्राम की मातरा में आपको लेना है कौँच के बीज आपको तीनों चीजों को पचीस ग्राम की मात्रा में महुआ के बीज के चूण 25 ग्राम की मात्रा में कोच के बीज का चूण 25 ग्राम की मात्रा में सफेद मुसली तीनों को अच्छी तरीके से मिक्स करके किसी छोटे से काच के जार में भर कर रख देना है प्रति दिन सुबह साम दोनों टाइम खाना खाने के बाद एक चमच की मातरा में से इसका चून निकालें और आधा चमच की मातरा में आपको गुड या लेना है आपको मिसिरी मिक्स करना है मिक्स करके मोह में रखें और चूसें चूसने के 15 मिनट के बाद आपको गुनगुना पानी या गुनगुना दूध पीना है आपके नस नस में जोस आने में सिर्फ 5 मिनट लगेगा आप अपनी बीवी की दोनों तांगे फैला कर लगा तार 6 से 7 घंटे बिना रुके बिना थके ठुकाई करते रहेंगे ठोक ठोक कर अपनी बीवी का पूरा पानी जहार देंगे इतना जादा जोसीली चमतकारी दवाई है